यूपी और उत्राखन की खबरों के लिए एबिपी गंगा को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दमाएं क्या हाथरस में जंगा भड़काने की साजिश थी? क्या हाथरस को तंगो की लैब बनाने का प्लैन था? क्या जाती के नाम पर नफरा पहलाने की साजिश थी? क्या मोदी योगी को पदनाम करने की साजिश थी? हाथरस के नाम पर यूपी को चलाने की साजिश थी? क्या नफरत भैलाने के लिए की गई इंटरनेशनल साजेश ये नफरत की आग लगाने के लिए कौन कर रहा था फंडे क्या हाथरस में इंसाफ की लड़ाई के बहाने दंगा भड़कानी के साज़िश थी क्या हाथरस को जातिये दंगे की प्रियोक्षाला बनाने का प्लैन थी क्या वाकई यूपी में नफरत भ्याग लगाने के लिए इंटरनेशनल साज़िश रची जा रही थी क्योंकि हाथरस पर यूपी सरकार ने किया है अब तक का सबसे बड़ा दावा सरकार के मुताबिक हाथरस में बेडिता को इंसाफ दिलाने के मोहिम के नाम पर कुछ लोगों ने बड़ी साजिश रची है इस दावे के पीछे जस्टिस फॉर हाथरस नांग की वेबसाइट है अरोप है कि इस वेबसाइट का मकसद ही यूपी में जातिये दंगे करा कर योगी और मोदी को बदनाम करना दा हाथरस कांड के पीछे मौजूद इंटरनेशनल कनेक्शन में सब को सन्न कर दिया है वजह है दुनिया में मौजूद यूपी का वो दुश्मान जो भारत के खलाफ शड़े अंतर रच रहा है जिसका मकसद है यूपी को नफरत क्याग में चलाना संपरदाइक शक्तियों के जरिये उपत्रफ करवाना हात्रस मामले की जाच में जुटी सुरक्षा एजंसियों के हाँ तब एहन सुराग लगे हैं साफ तर पर सुरक्षा एजंसियों को जो तहत यह बिलकुल क्लियर है कि इस घटना को लेकर उतर प्रदेश में जाति हिंसा फैलाने की तयारी थी और इसके लिए बकाइदा एक वेबसाइट भी बनाई गई थी वेबसाइट को नाम दिया गया था Justice for Heartless Victim ये एक वेबसाइट बनाई गई जिसके जरिये हजारों लोगों को फेक आईडी के सहारे उसमें जोडा गया इस वेब साइट में इस बात का भी जिक्र था कि कैसे मास्क लगा कर प्रशास्निक अधिकारियों पर अगर कुछ करना है हमला करना है तो उसका भी इसमें बखान है दावा किया जा रहा है कि इस पूरी साजिश के पीछे PFI और SDPI जैसे संगटनों का हाथ और जैसे ही जाच एजिंसियां इस वेब साइट तक पहुँचे तो रातों रात वेब साइट बंद हो गई यूपी सरकार का दावा है कि नागरिक्ता संद्शोधन एक्ट के विरोध में जिस प्रकार से प्रदेश में जगह जगह हिंसा की गई थी उसकी तरह ही हात्रस के मसले के बाद प्रदेश में ऐसी परिस्थिती पैदा करने की साजिश रची गई है इसके लिए बाकाइदा डिजिटल प्रेट्फॉर्ट सोशल मीडिया आदी का सहरा लिया जा रहा है अभी जो चीजे आ रही हैं जैसा मैंने आपको बताया कि एक सड्यांद्र की इसमें शाजिश है और जिसके बारे में वेचना शुरू हो गई है और कुछ की रफ्तारिया भी आगे इस समद्ध में की जाएंगे बताया कि यह सब वेचना का प्रस्टन है जब जैसे जैसे चीज़ें इसमें परत दर परत खुलती जाएंगी आप सभी को आउगत कराए जाएंगे यूपी सरकार के दावे के पीछे मौझूद है यह स्क्रीन शॉट जिनका खुलासा चांच एजिंसियों ने किया है इन सबूतों के जरिये सरकार का दावा है कि हाथरस की वारदात के बाद साज़िश के तहर ये जस्टिस फॉर हाथरस वेबसाइट बनाएंगे और नियाय के नाम पर टंगू की साज़िश रची की इसमें साफ दिखाई दे रहा है इनसाफ के नाम पर दिल्ली, मुलकाता और एहमदाबाद में प्रदर्शन के लिए लोगों की इकठा करने की अपील की गई प्रदर्शन के दौरान क्या करना है और क्या नहीं इसके लिए बाकाइदा निर्देश भी दिये गए हैं सरकार के मुताबिक वेबसाईट पर ये जानकारी दी गई कि मास्क पैहन कर पुलिस और प्रशासन अधिकारीं के खिलाब प्रदर्शन करे ताकी पहचान नहों दंगे कैसे करे या फिर दंगों के बाद कैसे बचे इसके कानूनी उपाय की जानकारी विबसाइट पर दी गई है साथी विबसाइट में बताया गया है प्रदर्शन के वक्त क्या पहने कब किधर भागे सोचल मीडिया पर कोई रिकॉर्डिंग न डाले अगर फुलिस लाठी चार्ज करती है तो क्या हो प्रदर्शन वाली जग है महोल भढ़के तो कैसे निपंटे आती साथ ये कहा गया है कि किस طریके से अगर वहां पर हिंसा होती है तो आपको रहना है किस तरीके से वहां से बाहर निकलना है हातरस की घटना को लेकर जिस तरीके से सुरक्षा इजन्सिया जाच कर रही है हर दिन कोई ने कोई एहम सुराग उनके हाथ लग रहा है साफ तोर पर अब तक की जाच में यह सामने आया है कि कुछ इस्लामिक देशों से कई संगटनों से फंडिंग की ताकि इस पूरे मामले को लेकर यूपी में और पूरे देश में जाती दंगे फैले इसके पीछे अब ये तर्क सरकार और सरकार के मंत्री दे रहे हैं कि जैसे सीए एनार्सी का विरोध हुआ और सरकार ने कड़ी कारवाई की वही लोग इसके पीछे भी है सरकार का दावा है कि इस तरह की वेबसाइट का मकसद सीएम पीएम और सरकार की छवी को खराब करना है यही वज़ा है कि वेबसाइट पर फर्जी आईडी के जरी लोगों को जोड़ा क्या है आगे देखिए इंटरनेशनल साजिश के पीछे कौन है सरकार का दावा है कि साजिश के पीछे वही लोग मौजूद है जिन्होंने नागरिक्ता कानून के विरोध में प्रदेश को जलाया था प्रदरशन की आड में कहर पर पाया था और सरकारी संपत्ती को नुकसान महचाया था इस पार यूपी को हाथरस के जरीए चलाने की साजिश रची गई थी और दंगे की इस वेबसाइट के तार पदनाम संगठन इमनेस्टी इंटरनेशनल से चुड़े पाय जा रहे हैं तावा है कि इसलामिक देशों से इस वेबसाइट की मुहिम को चलाने के लिए फंडिंग हुए जिसका खुलासा हुआ है एजेंसियों की जाच में संगठन इमनेस्टी इंटरनेशनल से जुड़े साजिश के तार वेबसाइट के लिए इसलामिक देशों से हुई फंडे सरकार के मताबिक यूपी में जातिय दंगे करा कर दुनिया भर में मोदी और योगी को बदनाम करने के लिए रातों रात ये वेबसाइट बनाए गए थी जिसके जरीए फर्जी आइडी का इस्तिमाल कर हजारों लोगों को जोड़ा गया था हाथरस कांड के बाद रातों रात बनी फर्जी वेबसाइट फर्जी आइडी के सरिये हजारों लोगों को जोड़ा किया सरकारी दावा है कि हाथरस पेडिता को मदद के बहान दंगों के साज़िश की फंडिंग की बदौलत अफवाहें पहलाने के लिए सोशल मीडिया का भी इस्तिमाल हो जिसके पुखता जानकारी चाच एजिंसियों के हाथ लगे सवाल ये उठता है कि हाथरस कांड को लेकर दंगों की साज़िश में कौन शामिल रहा सरकारी सूत्रों की माने तो जो वेबसाइट बनाई गई उसमें एमनेस्टी इंटरनेशनल के भी शामिल होने कि जो सबूत है वो जाच एजिंसियों को मिले है साफ तोर पर अगर कहें तो जाच एजिंसियों को इस बात के पुखता सबूत हाथ लगे है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल के सयोग से जो वेबसाइट थी हाथ रस कांड को लेकर जो फंडिंग के लिए वेबसाइट बनाई गई थी उसके पीछे एमनेस्टी इंटरनेशनल है हाला कि जब ADG Law and Order ने प्रस कांड की खुद ABP गंगा ने उनसे सवाल पूछा एमनेस्टी इंटरनेशनल की भूमिका को लेकर उन्होंने साफ तोर पर नाम तो नहीं लिया लेकिन ये जरूर कहा कि जो सुबूत हात लगे हैं जिन धाराओं में मामला दर्श किया गया है अब उसी के आधार पर पुलिस जल से जल कारवाई करेगी सरकारी दावों के मताबिक CAA उपद्रव के दोरान हिंसा में शामिल रहे PFI और STPI जैसे संगटनों वेबसाइट तैयार कराने में एहम भूमी का निभाई दावा है कि CAA हिंसा में शामिल उपद्रव्यों और राश्ट्र विरोधी तत्वों ने योगी से बदला लेने के लिए बनाई दंगे की इस वेबसाइट को खड़ा किया लेकिन वक्त रहते सरकार ने इस साज़िश को नाकाम कर दिया आपने आज समाचार पत्रों में पढ़ा होगा और न्यू चैनल में आज देख रहे होंगे सुबे से उत्तर प्रदेश में अभी कितनी भीशन जाती और सामपरदाइक दंगे की न्यू रखी गई थी एमनेस्टी इंटरनेशनल जैसे संगठनों के माध्यम से विदेशी फंडिंग के माध्यम से कैसे कैसे लोग राजनितिक दौलों के लोग विविन संगठनों के लोग किस तरीके से दंगा कराने पे उतारू थे ये द्रिश से आपने देखा होगा और पिसले एक सब्ता से आप देख रहे होंगे कैसे माहोल को खराब करने का प्रियास हो रहा है ये खड़ेंतर होते रहेंगे लेकिन हमें आगे वढ़ना है हाथरस की घटना को तूल देकर देश भर में आपसी नफरत पहलाने की साजिश हो रहा हाथरस की घटना को बनाया गया केस स्टड़ी और जमकर बोए गए नफरत के बीच मीडिया और सोशल मीडिया के जरीए फेक नियोंज, फोटोशॉप्ड तस्वीरों, अफवाउं, एडिटेड विज्वल्स का दंगे भड़काने के लिए इस्तमाल किया गया योगी सरकार को बदनाम करने और प्रदेश में अराजकता के लिए वेबसाइट को इस्लामिक देशों से भगपूर फंडिंग मिली अमेरिका में हुए दंगों की तर्ज पर ही थी यूपी की वारदात के जरीए देश भर में माहल बिगारने की कोशिश देश भर में जातिय दंगे कराने की तैयारी थी जिनों ने एक फरजी वेबसाइट बनाई और उसके जरीए फंडिंग की गई जब जाच एजंसियों को ये जानकारी मिली रातो रात उस वेबसाइट को बंद कर दिया गया और अब पूरे मामले की जाच के लिए हाथ रस के चंद पाथाने में 20 से ज्यादा मुकद में दर्ज किये गये हैं कहना से पंगर निगम के साथ अन्बह शुक्ला एपी गंग लखनव